नमस्कार, आप देख रहे हैं VIRAT 24 NEWS, मैं स्वाति। छत्तीसगढ़ प्रदेश भाजपा प्रभारी डी पुरंदेश्वरी ने विवादित बयान दिया। पुरंदेश्वरी ने कांग्रेस सरकार पर रोजगार के मामले पर हमला बोलते हुए कहा कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल बेरोजगारी दर कम होने का आंकड़ा देकर झूठ बोलते हैं। उनको श्राप है कि अगर सच बोलेंगे तो उनका सिर एक हजार टुकड़ों में बंट जाएगा। प्रभारी पुरंदेश्वरी का बयान उस वक्त आया है जब मुख्यमंत्री बघेल अपना इकसठवां जन्मदिवस मना रहे थे। उनके निवास कार्यालय में लोग उनकी दीर्घायु की कामना कर रहे थे। मामले में कांग्रेस ने पलटवार करते हुए कहा कि भाजपा ने अमानवीयता की हद पार कर दी है। पुरंदेश्वरी को अपने बयान पर माफी मांगनी चाहिए। राजधानी पहुंची पुरंदेश्वरी ने पत्रकार वार्ता में मुख्यमंत्री बघेल को जन्म दिवस पर बधाई दी और फिर सरकार की खिंचाई कर हमलावर दिखी। पुरंदेश्वरी ने रोजगार पर सरकार के श्वेत पत्र जारी करने की मांग की। पुरंदेश्वरी ने छत्तीसगढ़ में सी एम आई ई के आंकड़ों पर भी सवाल खड़े किए हैं, जिसमें जुलाई में छत्तीसगढ़ में सबसे कम बेरोजगार की दर मात्रा शून्य दशमलव आठ प्रतिशत बताया गया है। उन्होंने आरोप लगाया कि कोरबा, जांजगीर और जैसे इलाकों में कई बेरोजगार युवक युवतियों ने काम न होने की वजह से खुदकुशी कर ली। अगर प्रदेश में बेरोजगारी कम है तो भाजपा की ओर से रोजगार के लिए लाए गए स्टॉल में दो दशमलव आठ लाख बेरोजगारों के आवेदन क्यों आए? प्रदेश कांग्रेस के संचार विभाग के अध्यक्ष सुशील आनंद शुक्ला ने कहा कि पुरंदेश्वरी ने मुख्यमंत्री बघेल के बारे में यह बयान देकर कि उनका सर एक हजार टुकड़ों में बंट जाएगा, उन्होंने अमानवीयता की हदों को पार कर दिया है। ऐसे समय जबकि सारा प्रदेश मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की दीर्घायु की कामना कर रहा था, उनके जन्मदिन पर शुभेच्छा दे रहा था, भाजपा प्रभारी अनिष्ट की कामना कर रही थी। पुरंदेश्वरी अपनी गलती स्वीकार कर इस बयान के लिए सार्वजनिक रूप से माफी मांगे। पुरंदेश्वरी ने आरोप लगाया कि कांग्रेस के घोषणा पत्र के छत्तीस वादों में से एक भी वादे पूरे नहीं हुए। भाजपा चौबीस अगस्त को बेरोजगारी के मुद्दे पर राजधानी में राज्य स्तरीय विरोध प्रदर्शन करेगी। कांग्रेस ने प्रदेश के दस लाख बेरोजगारों को पच्चीस सौ रुपए प्रतिमाह भत्ता के रूप में देने का वादा किया था। यह एक वर्ष में करीब तीन हजार करोड़ और चार वर्षों में बारह हजार करोड़ रुपए हो गया। कांग्रेस ने गंगा जल लेकर वादा किया था, अब उसको बताना चाहिए कि कितनों को रोजगार दिया, कितनों को बेरोजगारी भत्ता दिया। पुरंदेश्वरी ने कहा कि प्रदेश के मुख्यमंत्री ने जिस तरह से जामवाल को लेकर जो टिप्पणी की है उसका असर प्रदर्शन में देखने को मिलेगा। मुख्यमंत्री को यह बिल्कुल शोभा नहीं देता। हम पर मीम्स चलाते हैं, हम पर टिप्पणी करते हैं, यह तो ठीक है, लेकिन मुख्यमंत्री को अपना स्तर भूलकर किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। गौरतलब है कि सोमवार को मुख्यमंत्री बघेल ने कहा था कि हंटर वाली के हंटर से कोई फर्क नहीं पड़ा।
अब जाम वाल आए हैं, जाम देकर सबको मस्त कर चुके हैं। छत्तीसगढ़ की राजनीति में फिलहाल विवादित बोल का दौर चल रहा है। इससे पहले बस्तर में प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक में पुरंदेश्वरी ने कहा था कि भाजपा कार्यकर्ता थूक दें तो भूपेश सरकार बह जाए। हालांकि बाद में भाजपा नेताओं ने इस पर सफाई दी और कहा कि वह थूक नहीं फूंक कहना चाहती थीं। मुख्य प्रवक्ता अजय चंद्रकार लगातार ट्विटर पर सरकार पर टिप्पणी करते हैं और अपने हर ट्वीट में कांग्रेस शोषित लिखते हैं, जिसका कांग्रेसी लगातार विरोध करती हैं।
सो, जैसे मैं समझ रही हूं कि भूपेश बघेल जी को श्राप है कि अगर वो सच बोलेंगे ना तो उनका सर हजार टुकड़ों में it breaks. इसलिए वो कभी भी सच नहीं बोलते हैं, हमेशा झूठा ही झूठे ही बोलते रहते हैं। And that is the reason why आज युवाओं के बारे में भी उन्होंने, क्योंकि उनको वो श्राप है, he believes in saying only lies.